जी। आज की इस प्रेस वार्ता में यहाँ पर उपस्थित प्रेस मीडिया के सभी भाई बंधुओं को नमस्कार और आपका यहाँ स्वागत। मित्रों, हिमाचल प्रदेश में पिछले दस महीने से एक ऐसी हिटलर और तानाशाही के रूप में कांग्रेस की सरकार काम, जो हर दिन नए नए तुगलकी फरमान जारी कर रही है। हम सब जानते हैं कि इस सरकार ने सत्ता में आते ही सबसे पहले जिस प्रकार से दस हजार से ज़्यादा आउटसोर्सेज में जो हमारे भाई बंधु काम कर रहे थे, उनको नौकरी से बाहर निकाला और फिर उसके बाद जो कोविड कालखंड में एक ऐसे कर्मी अपनी सेवाएं दे रहे थे कि जिनके सहयोग को हिमाचल प्रदेश कभी भुला ही नहीं सकता है। हम सब जानते हैं कि उस दौर में अगर किसी के पिताजी भी कोविड प्रभावित थे, उन बच्चों को भी अपने पिताजी के पास नजदीक जाने की हिम्मत नहीं होती थी। और ऐसे दौर में वो हमारे कर्मी अपनी जान को जोखिम में डालकर इस प्रकार से प्रदेश की सेवा कर रहे थे और उनके उस प्रकार के सहयोग के लिए भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने विशेष तौर पर उनके साहस को, उनके योगदान को लेकर अलग-अलग रूप से सम्मानित करने का भी प्रयास किया, अनेकों कार्यक्रम हुए। लेकिन एक ऐसी तुगलकी और हिटलर शाही पर काम करने वाली सरकार ने ऐसे सभी लगभग 1844 जो कोविड कर्मी थे उनको भी बाहर का रास्ता दिखा दिया। और यही नहीं, इसके बाद आज के समाचार पत्रों में भी मुख्य समाचार है कि हमारे हिमाचल प्रदेश के जो जिला परिषद के जो कर्मी थे वो अपनी मांगों को लेकर लंबे समय से सड़क पर थे।
और इतना लंबा अंतराल बीत जाने के बावजूद ऐसे हड़ताली कर्मियों से ना तो प्रदेश सरकार के किसी मंत्री ने, ना प्रदेश के मुख्यमंत्री ने उनसे उनका दर्द जानने का प्रयास किया और उनके साथ भी वही किया जो आउटसोर्स कर्मी कर्मी हो या हमारे कोविड कर्मी हो। लगभग क्या एक ऐसे जिला परिषद से जुड़े हुए जूनियर इंजीनियर, कनिष्ठ अभियंता, उनको अपनी नौकरी से बर्खास्त करने के तुगलक फरमान जारी कर दिए। और मित्रों, इन इस प्रकार के जो निर्णय प्रदेश की सरकार के द्वारा हुए हैं, इन निर्णयों से यह लगता है, यह संकेत भी है कि लगता है कि हिमाचल प्रदेश की ऐसी हिटलर शाही पर काम करने वाली सरकार की अब ज्यादा आयु लंबी नहीं है, या तो लगता है इनको आभास हो गया है, कंफ्यूज सरकार हो गई है। लेकिन आज मैं इस प्रेस वार्ता के माध्यम से यह कह सकता हूं, और यह मेरा आत्मविश्वास है, अगर ऐसे ही कांग्रेस की सरकार इसी जिद के साथ काम करती रही तो बहुत जल्दी हिमाचल प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी की सरकार की वापसी होगी। और मैं सभी पीड़ित और ऐसे प्रभावित कर्मियों को यह विश्वास दिलाना चाहता हूं कि जो कांग्रेस की सरकार ने आपके साथ अन्याय किया है, इस अन्याय के विरुद्ध भारतीय जनता पार्टी की सरकार पूरी तरह न्याय करने के प्रति पूरी तरह वचनबद्धता के साथ आपके साथ खड़ी रहेगी। हम जानते हैं कि इस प्रकार का विषय जब भारतीय जनता पार्टी की सरकार में आया था, ये वही कर्मी है जिन्होंने अपनी मांग प्रदेश की भारतीय जनता पार्टी की सरकार के सम्मुख रखी थी और भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने उस समय के हमारे जो वरिष्ठ मंत्री ठाकुर महेंद्र सिंह जी थे, उनके नेतृत्व में एक मंत्री परिषद की एक सब कमेटी का गठन किया था और उस कमेटी ने सारी बातचीत करके पूरी रिपोर्ट भी तैयार कर ली थी। और दुर्भाग्यवश भारतीय जनता पार्टी की सरकार सत्ता से बाहर होगी और उनका मसला वहीं का वहीं रुक गया।
लेकिन जिस प्रकार का एक कांग्रेस पार्टी हर दिन नए नए जुल्म कर रही है, उससे तो ऐसा ही महसूस हो रहा है कि हिमाचल प्रदेश विकास की दृष्टि से पूरी तरह पटरी से उतर गया है। आज अगर हम हिमाचल प्रदेश के अंदर औद्योगिक क्षेत्र की चर्चा करें, हिमाचल जानता है कि भारत के पूर्व प्रधानमंत्री स्वर्गीय अटल बिहारी वाजपेयी जी ने हिमाचल को औद्योगिक क्षेत्र में आगे बढ़ने का एक बहुत बड़ा सहारा दिया था, एक आर्थिक पैकेज दिया था। आज उसके परिणाम हम देख सकते हैं, चाहे हमारा काला अंब हो, चाहे हमारा बद्दी हो, चाहे हमारा कंदरोड़ी का क्षेत्र हो, इस प्रकार के जो हमारे नीचे सीमावर्ती क्षेत्र है, वहां पर आज जो भी उद्योग है, उस उद्योग की क्रांति को लाने वाले उस समय के हमारे देश के प्रधानमंत्री और वर्तमान में देश के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र भाई मोदी जी हैं। लेकिन जिस तरह से सुक्खू सरकार के जुल्मों के कारण औद्योगिक क्षेत्रों का उत्पीड़न हो रहा है, धीरे धीरे जिस गति के साथ हमारे औद्योगिक जो लोग जो है वो आहत होकर अन्य राज्यों की तरह रुखसत हो रहे हैं, आने वाले समय में हिमाचल प्रदेश में बेरोजगारी की दृष्टि से एक बहुत बड़ा संकट खड़ा हो सकता है। कभी उनके उद्योगों के जो बिजली के बिल है उनकी दरें बढ़ाई जा रही है, कभी उनको उत्पीड़न के रास्ते पर कांग्रेस पार्टी एक अलग अलग दबाव बना रही है। हिमाचल प्रदेश में सुक्खू सरकार के आते जिस प्रकार से लगा लगभग तीन महीने सीमेंट कारखाने बंद रहे, उससे जहां प्रदेश का विकास ठप हुआ, वहां पर हिमाचल प्रदेश के जो आम जनमानस थे या हमारे जो गरीब लोग थे, जिन्होंने योजनाबद्ध तरीके से अपने निर्माण कार्य शुरू किए थे, उनको भी बड़े संकट से गुजरना पड़ा। और आज मैं उसी सीमेंट की बात करूं तो जब भारतीय जनता पार्टी का शासन था तो उस समय के उप मुख्यमंत्री जी कहते थे कि जिस प्रदेश में सीमेंट के दाम बढ़ते हैं वो बिना कंपनियों की साठ गांठ के बिना नहीं बढ़ते हैं, और ये जो दाम बढ़ते हैं ये दिन में नहीं रात को अंधेरे में बढ़ते हैं। और उस समय के कांग्रेस के नेता और वर्तमान मुख्यमंत्री श्री सुखविंदर सिंह सुक्खू भी यही कहा करते थे कि अगर हिमाचल प्रदेश में जो डंप में जो डंप स्थापित किए हैं, अगर उनको बंद कर दें तो सीधे सीमेंट का भाव चालीस रुपए नीचे आ जाएगा। तो आज मैं हिमाचल प्रदेश सरकार के दोनों नेताओं से जानना चाहता हूं, अब तो आपकी सरकार हिमाचल प्रदेश में है, दस माह के इस कालखंड में आपको क्यों नहीं फुर्सत मिली कि जो डंप हैं उनको बंद किया जाए और पंजाब से सस्ता सीमेंट हिमाचल में प्राप्त दिया जाए। और मैं उप मुख्यमंत्री से भी जानना चाहता हूं कि अब वो प्रदेश की जनता को बताएं कि किसकी सांठ गांठ से ये दस महीने में चार बार सीमेंट के रेट औसतन लगभग सताईस रुपए बढ़ गए हैं। यह हिमाचल प्रदेश की जनता इस बात का सवाल चाहती है, यह उत्तर देना पड़ेगा। आज हिमाचल प्रदेश में जिस प्रकार से खनन माफिया हावी है, यह कैसी खनन पॉलिसी है कि अपने चेतों के लिए जो क्रश स्टोन क्रशर है वो खुले रखे और जो आपके पसंद के लोग नहीं उनके स्टोन क्रशर पर आपने ताला लगा दिया। अर्थात कांगड़ा जिला के साथ सबसे बड़ा भेदभाव मैं कह सकता हूं। आज हमारे कांगड़ा जिला के सारे के सारे स्टोन क्रशर बंद कर दिए हैं और इस निर्णय से कौन लोग प्रभावित हैं? इस प्राकृतिक आपदा में जहां हमारे हजारों असियाने उजड़ गए, ऐसे गरीब लोग सड़कों पर आ गए, जहां उनको सस्ते सीमेंट की जरूरत थी, जहां उनको सस्ते रेत और बजरी की जरूरत थी, आज इस सरकार की कुशासन नीति के कारण जो रेत का एक टीपर, जो ट्रक वो दस हजार रुपए में मिलता था, आज उसको पच्चीस हजार में खरीदने पर विवश होना पड़ा है। और मैं कह सकता हूं कि गरीब लोग की पहुंच से बेहद दूर है ये। यह है हिमाचल प्रदेश की व्यवस्था परिवर्तन वाली सरकार, जो गरीबों की दुहाई को देकर दस महीने पहले झूठ बोलकर प्रदेश की सत्ता में आई थी। यही व्यवस्था परिवर्तन है क्या? कभी आपने भारत के किसी राज्य में यह उदाहरण देखा है कि जो एक पंचायत का जो सेक्रेटरी होता है वो एक प्रमाण पत्र जारी करता है, अगर वो ना करे तो उसकी जगह चौकीदार जारी करे? ये देश के किसी भी राज्य के भूभाग में ऐसा नहीं हो रहा है। अगर ये हो रहा है तो हिमाचल प्रदेश की नई व्यवस्था परिवर्तन के तहत हिमाचल प्रदेश में पंचायती राज में अब जो प्रमाण पत्र जारी होंगे वो एक चौकीदार श्रेणी का कर्मी, जो चौकीदार जो है वो उस प्रमाण पत्र को जारी करेगा। इस प्रकार की हिमाचल प्रदेश की सुक्खू सरकार व्यवस्था परिवर्तन के तहत काम कर रही है। मित्रों, तो मैं इतना, इतना कहना चाहता हूं कि इस प्रकार के जो जुल्म है ये तभी होते हैं कि जब सरकार बिल्कुल विफल हो जाती है, दिशाहीन हो जाती है, कंफ्यूज हो जाती है। और मैं अंत में यह कह सकता हूं कि अब कांग्रेस सरकार की आयु मुझे लंबी नहीं लगती है।
और इसी प्रकार के कदम तभी उठाए जाते हैं। यही आज मुझे आपके बीच में बात रखनी थी। अगर आपके मन में कोई और विषय है तो अपनी बात रख सकते हैं।
लोग जी लगता नहीं कि सिर्फ भाजपा भी अभी बयान देने और प्रेस कॉन्फ्रेंस तक सीमित हो गई है, कोई आंदोलन सरकार के खिलाफ खड़ा नहीं हो रहा है। खासतौर पर कांगड़ा की अगर हम बात करें तो सीधे सीधे कांगड़ा से भेदभाव हो रहा है, चाहे क्रेशर बंद करने का मामला हो या यूनिवर्सिटी के तीस तीस करोड़ रुपए जमा करवाने का मामला हो या फिर अन्य मसले हों।
पवन जी, पिछले दिनों में जब प्राकृतिक आपदा से यह प्रदेश गुजर रहा था तो भारतीय जनता पार्टी का शीर्ष नेतृत्व प्रभावित क्षेत्रों के दौरे में जो ऐसे प्रभावित पीड़ित परिवार से उनसे मिलने के लिए गया और वहां पर भी कहा और प्रेस वार्ता में भी कहा कि जो कांगड़ा में या प्रदेश में जो इस प्रकार की घटना घटी है, केंद्र की सरकार भारतीय जनता पार्टी के और हम इस आपके दर्द को केंद्रीय हाईकमान तक जो है वो पहुंचाएंगे। तो कांग्रेस पार्टी ने उस पर भी प्रतिक्रिया दी कि भारतीय जनता पार्टी के लोग प्राकृतिक आपदा में भी राजनीति करें, जबकि उनको सेवा भाव के रूप में काम करना चाहिए। और हमने हर तरह से जब जब इस प्रकार की घटना घटी, भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता ने अपने स्तर पर पूरी ताकत के साथ उनके गरीबों की और प्रभावित लोगों की आवाज को बुलंद करने का काम किया। और इस प्रकार के अब जो जुल्म हो रहे हैं, इसको लेकर भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता चुप नहीं बैठेंगे, प्रदेश चुप नहीं बैठेगा। आने वाले समय में भारतीय जनता पार्टी पूरी योजना के साथ इस सरकार के जुल्म के विरुद्ध सत्ता से बाहर दखल करने के लिए जो भी करना पड़ेगा, अब भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता योजना से आगे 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 आएगा।
सर, आपने कहा कि सुक्खू सरकार की जो आयु है वो लंबी नहीं और बीजेपी के अन्य लीडर भी कहते हैं कि आयु लंबी नहीं है, जबकि पब्लिक ने मैंडेट दिया है गवर्नमेंट को पाँच साल का और उनकी सीट चालीस है, जबकि उनको पैंतीस सीट चाहिए, तो उसी हिसाब से तो सरकार गिर नहीं सकती। तो क्या बीजेपी का कोई प्लान है क्या सरकार को गिराने का?
ऐसा है कि भारतीय जनता पार्टी पर कांग्रेस पार्टी लगातार आरोप लगाती रहती है कि ऑपरेशन लोटस के तहत कभी भी Himachal Pradesh में घटना घट सकती है और हम उस आशंका को बार बार नकारते रहे कि भारतीय जनता पार्टी को ऑपरेशन लोटस की आवश्यकता ही नहीं है। जिस प्रकार से प्रदेश की कांग्रेस पार्टी ने सत्ता को, सत्ता को हासिल करने के लिए जो झूठी गारंटियां की जो सौगात दी है, उसको लेकर कांग्रेस के परिवार में बहुत गहरी घुटन है कि कांग्रेस के लोग कह रहे हैं कि हम लोकसभा के चुनाव में कैसे जाएंगे, और जो इस प्रकार का उनके अंदर एक अंतरकला का जो एक बाजार घूम रहा है, क्या करें हम। सुक्खू जी कुछ और कर रहे हैं, उनके मंत्री जी कुछ और कर रहे हैं, एक मंत्री की दिशा राइट है, दूसरे की लेफ्ट है, प्रदेश की कांग्रेस का अध्यक्ष कुछ और कह रही है, मुख्यमंत्री जी कुछ और कह रहे हैं। और मैं ये मानता हूं कि सुखविंदर सिंह जी सुक्खू जी की याददाश्त बहुत मजबूत है और वो वाजिब है उनका जो इस प्रकार का जो एक बदले का जो भावना का जो काम है कि जिस प्रकार से सुखविंदर सिंह सुक्खू जी ने पूर्व के कांग्रेस के नेताओं के जुल्म सहे हैं, उनको उनकी याद उनको आती है, लेकिन ठीक है उसका बदला वो अपनी कांग्रेस पार्टी के नेता से ले रहे हैं, लेकिन इससे प्रभावित कौन हो रहा है? प्रदेश का विकास प्रभावित हो रहा है, प्रदेश की जनता प्रभावित हो रही है। माननीय मुख्यमंत्री जिस मर्जी से बदला लें उसमें भाजपा को कोई गिला शिकवा नहीं है, लेकिन प्रदेश के विकास में जो ग्रहण लगा है उसकी उस, उसकी रोक को कौन हटाएगा? और जो आपने सवाल चड्ढा जी किया है कि इस सरकार की आयु कितनी है, इस सरकार में, इस पार्टी में बहुत ऐसे अजीत पवार हैं और बहुत दूसरे साथी हैं। ये कांग्रेस पार्टी को भी हवास है कि जो अभी तक अपना मंत्रिमंडल का विस्तार नहीं कर पाई, जिन्होंने अपने कुर्सी के बचाने के लिए असंवैधानिक रूप से छह मुख्य संसदीय सचिव बनाए और अब तक कोर्ट कचहरी में उनको जवाब देने पर मजबूर होना पड़ा है। तो इसका अर्थ क्या है? इसका अर्थ यही है कि Himachal Pradesh की सरकार कभी भी अस्थिरता से गुजर सकती है और आने वाले समय में Himachal Pradesh में एक बहुत बड़ा राजनीतिक भूकंप आएगा। और जो मैं बार बार आत्मविश्वास के साथ कह रहा हूं कि इस सरकार की आयु अब लंबी नहीं है और जब इस प्रकार की सरकार निर्णय लेती है तो उसको प्रमाणित भी कर देती है।
सर रोजगार की बात की जाए तो रोजगार को लेकर क्या कहना चाहेंगे?